और एक फ्रेम भी बेजा है वो फ्रेम मैं भी दिखा नहीं सकता क्योंकि वो तो हेलो दोस्तों कैसे हो सब लोग अभी की इस वीडियो में बात करने वाले एलवी श्यादो और किरती महरा के बारे में दोस्तों अधि आप लोग एलवी श्यादो का रेगुलर ब्लॉग देखते होंगे तो आपको पता हो कि आज से दो दिन पहले एलवी श्यादो का एक ब्लॉग आया था जिसमें एक आयुसी नाम के बंदी ने उनको एक लेटर भेजा था तो कि Elvis Shadow के एक fanpage team Elvis Shadow OP को handle करती है और दोस्तों उसने एक frame भी बेजा था लेकिन Elvis Shadow ने फ्रेम नहीं दिखाये था बस उस letter को दिखाये था तो सबसे पहले आप लोग उसकी clip देख लो दोस्तों आप लोग देखा कैसे Elvis Shadow ने उस letter के बारे में तो बात की लेकिन उन्होंने फ्रेम नहीं दिखाये दोस्तों इसके बाद का अपी लोग comment करके पूछ रहा थे कि आखिर उस frame में क्या था तो दोस्तों जिस IOC नाम के बंदी ने Elvis Shadow को frame भेजा था उसने अपने YouTube चलके community tab में उस frame का picture किया था जिसमें आप लोग देख सकते हो कि Elvis Shadow के साथ किरती मेरा भी नजर आ रही थी और दोस्तों यही कारण हो सकता कि Elvis Shadow उस frame को दिखाने से बज़ते हुए नजर आए और दोस्तों उस IOC नाम के बंदी ने कल अपने Instagram पे Q&A से सारा था जिसमें एक बंदे ने उनसे पूछा क्या आपने जो Elvis Shadow को later दिया उसमें किरती मेरा के बारे में लिखा था तो दोस्तों उसने बोला कि हाँ उसमें किरती मेरा के बारे में लिखा था और दोस्तों जब एक बंदे ने उनसे पूछा क्या दिसंबर में एलवी श्यादों और किर्ती मेरा साधी करने वाले हैं तो उस बंदी ने उनको रिप्लाई देते हुए लिखा कि आपके मुँ में घीस सकर यदी ऐसा हो जाये तो तो दोस्तों आपको क्या लगता है एलवी चादों और किर्ती मेरा के बारे में कोई भी अब डेट जाना चाते हो तो हमारे चैनल को कर सकते हो सब्सक्राइब